तो आज हम लोग पढ़ेंगे प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन के अवकल गुणांक, differential coefficient of inverse trigonometric function. Exercise 5.3 के कुछ क्वेश्चन जब कराए गए थे तो उसमें भी इनवर्स फंक्शन पर आधारित कुछ क्वेश्चन थे, आठ दस क्वेश्चन, तो वो आप लोगों ने उसका अवकलन पहले ही कर लिया था, लेकिन उस समय हमने कहा था कि किसी वीडियो में जो इनवर्स फंक्शन के डिफरेंशियल कोफिशिएंट है उसके लिए फार्मूला को डिराइव करने के लिए एक अलग से वीडियो हम देंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग इनवर्स फंक्शन के ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के जो छः फार्मूला है पहले इनको डिराइव करेंगे। छः नहीं करेंगे, तीन हम करेंगे, तीन आपको देंगे, क्योंकि बहुत ही आसान होता है इसका डेरिवेशन। साइन इनवर्स एक्स का differential coefficient with respect to x क्या होता है आपको पता होगा, याद हो गया होगा, one upon root one minus x square. Cos inverse x का वही होता है जो साइन इनवर्स एक्स का बस माइनस हो जाता है। यही बात टेन इनवर्स और काट इनवर्स में भी होता है। टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है differential coefficient, one upon one plus x square होता है, जबकि काट इनवर्स एक्स का माइनस हो जाता है। सेक इनवर्स एक्स क्या होता है, one upon root x, sorry one upon x root x square minus one, और कॉसेक इनवर्स एक्स का माइनस जो सेक इनवर्स एक्स का है वही कॉसेक इनवर्स एक्स का होता है डिफरेंशियल कोफिशिएंट, बस प्लस का माइनस हो जाता है। ये डोमेन है एक्स के वैल्यू, यहाँ से यहाँ तक एक्स का मान रहेगा तो ये फार्मूला वैलिड है। ये टेन इनवर्स एक्स और काट इनवर्स एक्स एक्स सभी मानों के लिए फॉर ईच रियल नंबर्स, और सेक इनवर्स कॉसेक इनवर्स भी सभी रियल नंबर के लिए होता है, लेकिन माइनस एक से प्लस एक के बीच में नंबर्स को छोड़ करके। तो डोमेन रेंज तो आप लोग पढ़े होंगे जो ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हैं। आइए एक एक करके सारे फार्मूले को हम लोग डिराइव करते हैं। सबसे पहले साइन इनवर्स एक्स, जिसका डेरिवेशन करना है उसको मान लेते हैं y। हमको साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशियल कोफिशिएंट चाहिए, इसका अवकलज चाहिए, इसका अवकल गुणांक चाहिए, तो इसको y मान लेंगे। अगर y equal to sine inverse x है तो x equal to क्या हो जाएगा, साइन y। ठीक, अब हम लोग को निकालना क्या है, y का ही अवकलन निकालना है ना भाई, d d d x of d by d x of y निकालना है। साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशियल कोफिशिएंट निकालना है, यानी कि y का निकालना है। तो क्या करेंगे, इसका अवकलन कर दीजिए दोनों पक्षों का। तो क्या होगा, x के सापेक्ष अवकलन करने पर Differentiating with respect to x we get क्या होगा, x का अवकलज क्या होगा वन, और साइन वाई का क्या होगा cos y into d y by d x. Then d y by d x equal to क्या हो जाएगा वन अपान कास वाई। अब साइन वाई का वैल्यू मालूम हो तो कास वाई का वैल्यू आप निकाल सकते हो ना, क्योंकि एक किसी भी एक त्रिकोणमितीय अनुपात का मान मालूम हो तो बाकी पांच का हम लोग निकाल लेते हैं। नाइन्थ टेंथ क्लास में आप पढ़े होंगे, क्योंकि साइन थीटा का क्या फार्मूला होता है, लंब बटा कर्ण, परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस। तो आधार निकाल करके बेस निकाल करके भी कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी कर दीजिए। कास वाई इक्वल टू क्या होता है, root one minus sine square y होगा, और साइन वाई का वैल्यू क्या हो गया एक्स, ठीक है ना। तो वाई की जगह पे साइन इनवर्स एक्स लिख दीजिए, तो d by d x of sine inverse x क्या आ गया one upon root one minus x square. बहुत ही आसानी से इसका डेरिवेशन हो गया। अब कास इनवर्स एक्स का आप खुद करोगे। अब tan inverse cot inverse x में से किसका हम काट इनवर्स एक्स वाला बता दें, निगेटिव वाला बता देते हैं, ठीक है। आप पॉजिटिव वाला खुद कर लीजिए, और आसान रहेगा। फिर क्या करेंगे, टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव निकालने के लिए क्या करेंगे, इसको वाई मान लीजिए, तो क्या हो जाएगा, let y equal to tan inverse x, this implies x equal to क्या होगा टेन वाई। फिर देखिए मिटा दिया हमने, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर differentiating with respect to x we get क्या होगा, अवकलन करेंगे तो एक्स का वन और टेन वाई का क्या होगा sec square y into d y by d x. Then d y by d x क्या होगा one upon sec square y. अब टेन वाई का वैल्यू एक्स हो तो सेक वाई का वैल्यू आप निकाल सकते हो, और नहीं तो इसको ऐसे कर दीजिए, one plus tan square y लिख सकते हैं क्या, बोलिए। Sec square y equal to one plus tan square y होता है ना, तो one upon one plus tan y के प्लेस पे क्या लिख दिया जाए एक्स, तो क्या हो जाएगा hence d by d x of y के जगह पे क्या लिख दीजिए tan inverse x is equal to क्या आ गया। अच्छा हमने टेन इनवर्स एक्स कर दिया, चलिए कोई बात नहीं, काट इनवर्स एक्स का करना था, टेन इनवर्स एक्स का कर दिए, तो जैसे टेन इनवर्स एक्स का होगा वैसे ही काट इनवर्स एक्स का भी होगा, लीजिए उसको भी कर देते हैं।
ये लीजिए काट इनवर्स एक्स हो गया, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, काट वाई। आप बोलेंगे सर ने लिया टेन कॉट और कर दिया टेन, तो एक्स का क्या होगा वन, और काट वाई का क्या हो जाएगा माइनस कॉसेक स्क्वायर वाई, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा minus N two d y by d x cosec square y. Cosec square y क्या होता है one plus cot square y. अब कॉट वाई के प्लेस पे एक्स लिख दीजिए, आ गया minus one upon one plus x square. बहुत ही आसान होता है ये तो, एक तरह से पूछिए मत कितना आसान है। अब इन दोनों में से कॉसेक इनवर्स एक्स कर रहे हैं, एक आप करिएगा तो क्या करें, y equal to cosec inverse x पहले मान लेंगे जिसका अवकलन करना हो, this implies x equal to क्या हो जाएगा कॉसेक वाई। फिर क्या करेंगे, x के सापेक्ष अवकलन करने पर तो x का तो वन होगा और कॉसेक वाई का क्या होता है minus cosec y into cot y into d y by d x. And d y by d x equal to क्या हो जाएगा minus one upon cosec y into cot y. अब कॉसेक वाई का मान क्या है एक्स, अब कॉट वाई का मान कैसे निकलेगा, तो इसको ऐसे लिख दे रहे हैं, पहले कॉसेक वाई रहने दे रहे हैं और कॉट वाई इक्वल टू क्या होता है under root cosec square y minus one, ठीक है ना। क्यों, क्योंकि यहाँ जगह नहीं, यहाँ लिख दे रहे हैं one plus cot square y equal to क्या होता है cosec square y, then cosec square y minus one equal to क्या हो जाएगा काट स्क्वायर वाई। ये नाइन टेंथ का फार्मूला है। और फर्स्ट जो ट्रिग्नोमेट्री का वीडियो है, फर्स्ट लेक्चर, उसमें भी हमने इसका डेरिवेशन बताया है। तो कॉसेक कॉट वाई को क्या लिख दिया हमने, root cosec square y minus one. Hence d by d x of y का प्लेस पे क्या लिख देंगे cosec inverse x equal to minus, ये दो बार माइनस हो गया क्या, ऊपर भी माइनस हो गया नीचे भी माइनस हो गया, तो एक जगह ही कहीं लिखेंगे, इसका ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। ऊपर लिख दीजिए x root x square minus one आ गया, कॉसेक वाई की जगह पे एक्स लिख दिए। ये बहुत ही आसान इसका निगमन होता है। अब ये आप कर लेंगे अपने से, तो दो आपको करना है, चार हमने कर दिया, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन लेते हैं जो 5.3 का हमने किया था उसको लेकर के बताते हैं।
तो आगे आइए हम लोग और कुछ सीखते हैं इसमें। हम लोग जानते हैं sine inverse of sine theta equal to theta लिख देते हैं, लेकिन ये हमेशा नहीं होता है। Sine inverse of sine theta is equal to theta ये हमेशा सत्य नहीं है। ये कब होता है? जब थीटा का मान माइनस पाई बाई टू के बराबर या उससे बड़ा तथा पाई बाई टू के बराबर या उससे छोटा हो, इस रेंज में हो थीटा का मान, तब जाकर के sine inverse of sine theta equal to theta होता है। लेकिन अगर क्वेश्चन में थीटा का वैल्यू के बारे में जिक्र न किया हो तो जनरली हम लोग लिख देते हैं कि sine inverse of sine theta is equal to theta. लेकिन अगर थीटा का मान दिया हो तो फिर इसका ध्यान देना पड़ता है। आप लोग के कोर्स में जो क्वेश्चन आते हैं या तो थीटा के मान नहीं दिए रहेंगे, जो, जो डिफ्रेंसिएशन में क्वेश्चन आते हैं एक्स के वैल्यू या तो नहीं दिए रहेंगे, और अगर दिए रहेंगे तो इसका ध्यान रख करके दिया जाता है कि आप जब भी फार्मूला यूज करो तो थीटा का मान इसी तरीके से आए। अभी उसको जब एग्जाम्पल लेकर के क्वेश्चन को जब समझाएंगे तो आपको बढ़िया से समझ में आएगा, लेकिन पहले ये जान लीजिए sine inverse of sine theta equal to theta कब होता है? जब थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बराबर या उसके बीच में होता है। Cos inverse of cos theta equal to theta कब होता है? जब थीटा का मान जीरो या जीरो से बड़ा तथा पाई या पाई से छोटा हो रेडियन में। Tan inverse of tan theta is equal to theta कब होता है? जब थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से बड़ा और प्लस पाई बाई टू से छोटा हो। ये छोटा ब्रैकेट लगा है, जो लोग ट्वेल्थ के बच्चे होंगे वो जानते होंगे मैथमेटिक्स के, इसीलिए हमने कहा कि ये वीडियो ट्वेल्थ क्लास के मैथमेटिक्स के बच्चों के लिए है और बहुत ही यूजफुल वीडियो है। Cot inverse of cot theta equal to theta कब होता है? जब थीटा का मान जीरो से बड़ा और पाई से एक सौ छोटा होता है, जीरो से बड़ा और पाई से छोटा होता है। Sec inverse of sec theta equal to theta कब होता है? जब थीटा का मान जीरो से बड़ा और पाई से छोटा होता है, लेकिन थीटा का मान 90 नहीं होना चाहिए, इसमें यह ध्यान देना चाहिए, पाई बाई टू नहीं होना चाहिए, 90 डिग्री या पाई बाई टू नहीं होना चाहिए, बाकी सब मान हो सकता है इनके बीच में। Cosec inverse of cosec theta equal to theta कब होता है? जब थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से बड़ा और प्लस पाई बाई टू से छोटा हो, लेकिन इसके बीच में अगर थीटा का मान जीरो आता है तो उसको आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो ये कंडीशन है। जो एक्सरसाइज 5.3 के क्वेश्चन हमने लिया था उसमें बगल में x का वैल्यू दिया हुआ था, हमने इसको जानबूझ करके नहीं लिया था, उस समय जानबूझ करके इसको नहीं लिया था, क्योंकि उस समय इसको लेने से आप लोग डिफ्रेंसिएशन से भटक जाते, सारा ध्यान इधर चला जाता और डर जाते। तो ये क्यों दिया रहता है? एनसीईआरटी के बुक में दिया है, बहुत सारे प्राइवेट बुक में एक्स के वैल्यू दिए नहीं रहते।
तो ये देने का क्या मतलब है, इसका कोई ये प्रासंगिक है या अप्रासंगिक है, इसका कोई मतलब भी है कि बेमतलब का दिया रहता है? इसका मतलब होता है, अगर x का वैल्यू नहीं दिया रहेगा तब तो हम लोग आंख बंद करके कर लिए, कर लेंगे क्वेश्चन को, हमेशा ये लिखेंगे। लेकिन अगर वैल्यू दिया होता तो ध्यान देना पड़ता है। लेकिन आपको ये बता दें कि जितने भी x के वैल्यू दिए हुए हैं आपको, मतलब जो साइन इनवर्स, आप साइन थीटा को थीटा लिखते हो तो साइन थीटा का मान उसके हिसाब से माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू या उसके इक्वल ही आएगा, ठीक है ना, उसमें कुछ अलग नहीं आएंगे आपके सिलेबस में जो क्वेश्चन है, इसलिए उसको इग्नोर भी कर देने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन कंपटीशन लेवल में या हायर लेवल में जब जाएंगे तो इन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, एक ही क्वेश्चन के आंसर बदल जाते हैं। तो इसको अब जरा इस आधार पे इसको लेकर के जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको कैसे समझेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर टेन था एक्सरसाइज 5.3 का, y equal to tan inverse three x minus x cube upon one minus three x square. तो हमने क्या पुट किया था यहाँ पे, x equal to tan theta, याद है आपको, आप आसानी से कर सकते हैं। Tan inverse three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta. जरा इसको देखिएगा, तो टेन इनवर्स इसको क्या लिख देंगे, टेन थ्री थीटा, और टेन इनवर्स आप टेन थ्री थीटा को हमने क्या लिख दिया था, थ्री थीटा, और फिर थीटा का वैल्यू क्या लिख दिए थे, टेन इनवर्स एक्स, और उसका डिफ्रेंसिएशन कर दिए थे। This implies क्या हो गया था, y equal to three tan inverse x, और फिर इसका डिफ्रेंसिएशन तो बहुत ईजी होता है। लेकिन क्या हम tan inverse tan three theta को थ्री थीटा हमेशा लिख सकते हैं? नहीं। ये कब लिख सकते हैं, tan inverse tan three, tan inverse tan theta को थीटा कब लिख सकते हैं, जब थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में हो। तो ये हमको चेक करना पड़ेगा। अब यहाँ टेन इनवर्स आप टेन थ्री थीटा को हमने थ्री थीटा लिखा है, यानी थ्री थीटा का मान कितना होना चाहिए, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में होना चाहिए, और वो आएगा क्योंकि जो भी क्वेश्चन दिए जाते हैं वो सोच समझ के दिए जाते हैं। इसीलिए बहुत सारे बुक में एक्स का वैल्यू नहीं दिया जाता है कि उससे आपका ध्यान भटके नहीं, आप मेन मुद्दे से हटके दूसरे तरफ ना चले जाएं। लेकिन जब कंपटीशन लेवल के क्वेश्चन करेंगे तो उसमें इसका भी वैल्यू रहता है, इसका भी महत्व रहता है कि ये क्या दिया है, इसको चेंज कर देने से अगर ये नहीं होता एक्स का वैल्यू तो हो सकता है आंसर चेंज हो जाए। तो अगर एक्स नहीं दिया रहेगा तब तो आप निश्चिंत होकर कर देंगे, लेकिन अगर एक्स दिया है तो उसको भी कंसीडर करके चेक कर लीजिए, चेक करने में क्या जा रहा है, ठीक है। तो देखिए चेक कर रहे हैं, क्या हो जाएगा। अब हम लोग को क्या दिया है, x is equal to X is less than one by root three and greater than minus one by root three. X की जगह पे हमने क्या पुट किया है, टेन थीटा। This implies क्या होगा, ठीक ना। अब एक बटा कड़ी में तीन कितने के लिए होता है, पाई बाई सिक्स के लिए, यानी थीटा इक्वल टू क्या होगा, सही है। अगर टेन थीटा का value one by root three से कम हो और minus one by root three से ज़्यादा हो तो थीटा का वैल्यू तो यही होगा, माइनस पाई बाई सिक्स से ज़्यादा और पाई बाई सिक्स से कम। तो थ्री थीटा का वैल्यू क्या होगा, तीन से गुणा कर दीजिए पूरा, तो क्या हो जाएगा, तीन से गुणा करेंगे तो हो जाएगा minus pi by two, three theta यहाँ पे पाई बाई टू, यानी थ्री थीटा का वैल्यू क्या आ गया, आ गया कि नहीं, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में आया कि नहीं आया। तो इसका मतलब हम लोग tan inverse tan three theta को थ्री थीटा लिख सकते हैं। Tan inverse of tan theta three, tan inverse of tan three theta is not always equal to three theta. Tan inverse tan तीन थीटा का मान हमेशा तीन थीटा नहीं होता है। कब होगा, जब तीन थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में हो। वो यही देने की कोशिश किया है कि तीन थीटा का मान क्या है, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में, परोक्ष रूप से वही दिया है, तभी हम लोग लगा लिए। तो इसको नहीं भी लिखेंगे तो इसका मतलब वही था, लेकिन अगर ये दिया है तो इसका मतलब यही था। अगर इस x का वैल्यू दिया है तो इस इसीलिए दिया है कि आप कभी परेशान हो, कोई कहे कि आपने कैसे लिख दिया टेन इनवर्स आप टेन थ्री थीटा को थ्री थीटा कैसे लिख दिया, तो आप बता सकते हो। देखो x का वैल्यू ये है तो थ्री थीटा का वैल्यू क्या होना चाहिए, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में आ रहा है, इसलिए हमने लिख दिया। और अगर x का वैल्यू दिया ही नहीं तब तो आप कह देंगे कि नहीं वो उचित, उचित ही दिया होगा, उचित जो होगा थ्री थीटा का वैल्यू उसके रेंज में ही आएगा, जितना आना चाहिए माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में ही आना चाहिए, तभी हमने लिख दिया है। अगर नहीं दिया है तो हम लोग मान के चलेंगे कि उसमें ही आ रहा है, तीन थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में ही आ रहा है। और अगर दिया है तो उसको चेक कर सकते हैं। चेक करने के बाद भी आपको कुछ नया नहीं मिलने वाला। इसी तरह से ये क्वेश्चन नंबर टू देखिए, D by D by D x नहीं निकाल रहे हैं क्योंकि आपको निकाल चुके हैं, एक लाइन का काम है, three upon one plus x square, ठीक है। अब ये देखिए क्या है कास इनवर्स, इसमें हम लोग क्या पुट करेंगे फिर, x equal to tan theta put किए थे क्वेश्चन नंबर इलेवन में, याद है। तो क्या हो गया था, y equal to cos inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta.
और ये क्या हो गया था? Cos inverse of cos two theta. और फिर cos inverse of cos two theta को हमने क्या लिख दिया था? Two theta. लेकिन फिर वही बात, क्या cos inverse of cos two theta is always equal to two theta होगा? नहीं, कब होगा? ये मिट गया है, लेकिन अभी लिखे थे, फिर से लिख दे रहे हैं। कब होगा? जब ये पता नहीं यहाँ चमक रहा होगा। Cos inverse of cos theta is equal to theta कब होता है? जब थीटा का मान ज़ीरो से पाई, ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा, पाई या पाई से छोटा हो। उस रेंज में थीटा का मान यहाँ तक आएगा, तभी जाकर के हम लोग इसको लिख सकते हैं। यानी टू थीटा का मान क्या होना चाहिए? ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा और पाई या पाई से छोटा होगा। इसके बीच में कहीं आएगा तभी हम cos inverse cos two theta को टू थीटा लिख सकते हैं। तो चेक किया जाए जो वैल्यू दिया है, क्या दिया है यहाँ पे? अब यहाँ बस चेक कर रहे हैं, क्वेश्चन वही है उसका सोल्यूशन जो पहले बताया गया था, बस चेक करके दिखा रहे हैं कि आ रहा है कि नहीं हर जगह। तो x का वैल्यू एक से छोटा है, ज़ीरो से बड़ा है। X को हमने क्या माना? टेन थीटा। इसका मतलब टेन थीटा का वैल्यू क्या होगा? एक से छोटा और ज़ीरो से बड़ा। तो टेन थीटा का मान ज़ीरो से अधिक या एक से कम कब होगा? जब थीटा का मान ज़ीरो से अधिक हो या पाई बाई फोर से कम हो। हमको टू थीटा चाहिए तो टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये तो ज़ीरो ही रहेगा, ये टू थीटा हो जाएगा, इसमें टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाई बाई टू हो जाएगा। यानी टू थीटा का मान ज़ीरो से पाई बाई टू के बीच में है। तो cos inverse of cos two theta equal to two theta कब होता है? जब थीटा का मान ज़ीरो या ज़ीरो से अधिक, पाई या पाई से कम हो। क्या उस रेंज में आ रहा है ये? जरूरी नहीं कि पूरा आपको एकदम एग्जैक्टली यही ज़ीरो टू पाई निकले, उसके बीच में कहीं भी वो मान हो सकता है। ज़ीरो से कम नहीं हो सकता, पाई से अधिक नहीं हो सकता। और ये भी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच होते हैं, जो लोग इनवर्स फंक्शन पढ़े होंगे ट्रिग्नोमेट्री के वो जानते होंगे। ये क्या है? प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच है, मुख्य मान शाखा है, ठीक ना। जो परास है वो पूरा परास नहीं है, उसमें क्या है? प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच या मुख्य मान शाखा है। आर जो होता है ये हम लोग नहीं हमेशा मुख्य मान को ही लेकर के चलते हैं, प्रिंसिपल वैल्यू को ही लेकर के रेंज में चलते हैं इनवर्स फंक्शन में, अगर क्वेश्चन में नहीं कहा रहे तो। तो इसको वो तो अलग बिंदु है, उसको आप इनवर्स फंक्शन में, ट्रिग्नोमेट्रिक के इनवर्स फंक्शन में पढ़ेंगे, वहाँ इस, इस चीज़ को सुन करके इसमें कंफ्यूजन नहीं कुछ अपने मन में रखिएगा, ठीक है। देखिए एक्चुअली ये जो डिफ्रेंसिएशन है बढ़िया से उसी को समझ में आएगा जो प्रतिलोम वृत्तीय फलन त्रिकोणमिति का पढ़ा हुआ, ठीक है ना। तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो पढ़ा होगा उसको भी ठीक से समझ में आएगा इन चीज़ों को, डोमेन रेंज को जब लेंगे। अदरवाइज जब फंक्शन पढ़ाएंगे तो डोमेन रेंज को तो उस समय आपको पढ़ाएंगे ही। चलिए, तो अब ये देखिए उसमें आ रहा है ना, तो हम cos inverse cos two theta को टू थीटा लिख सकते हैं ना, इसलिए अब टू थीटा लिख दिया। अब थीटा का मान क्या हमने पुट किया है, कास थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स एक्स, तो वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू टेन इनवर्स एक्स। कहीं भी लिख सकते हो आप टू टेन इनवर्स एक्स, यहाँ चमक रहा होगा यही लिख दे रहा y equal to two tan inverse x. अब अवकलन तो कर लोगे ना, d y by d x equal to क्या होगा, two upon tan inverse x का क्या होता है, one upon one plus x square. तो कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है ना। तो हर क्वेश्चन में आपको देखिए ये 5.3 का एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन पहले ही कराए जा चुके हैं, बस हम आपको ये दिखाना चाहते हैं कि आप cos inverse cos two theta को टू थीटा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, क्या वो उस रेंज में आ रहा है जो जबकि थीटा का मान क्या होना चाहिए, कास इनवर्स कास थीटा को हम लोग थीटा कास इनवर्स आप कास थीटा को थीटा कब लिख सकते हैं, या cos inverse cos two theta को टू थीटा कब लिख सकते हैं, जब थीटा या टू थीटा का मान इस रेंज में आता है, ठीक ना, तभी लिख पाते हैं। तो इसलिए हमने उसको बार बार हर क्वेश्चन को हम लोग चेक कर ले रहे हैं, ठीक है, इतना ही करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व लेते हैं, वैसे ही है ट्वेल्व भी तो दिख रहा है वही चीज, क्या होगा यहां भी क्या एक्स की जगह पे पुट करेंगे टेन थीटा, तो y equal to क्या हो जाएगा साइन इनवर्स, अब डायरेक्ट लिख दे रहे हैं one minus tan square theta upon one plus tan square theta, क्या हो जाएगा कास टू थीटा। <coughs> उस दिन किया गया था 5.3 वाले एक्सरसाइज में किया गया इस क्वेश्चन को। अब इसको हम लोग क्या लिख देंगे साइन इनवर्स, इसको क्या लिख देंगे pi by two minus two theta. और अब <clears throat> sine inverse of sine pi by two minus two theta को हम लोग क्या लिख सकते हैं pi by two minus two theta, लेकिन क्या हमेशा लिख सकते हैं sine inverse of sine pi by two minus two theta is not always equal to pi by two minus two theta. इसका मान हमेशा इसके बराबर नहीं होगा। कब होगा, हमने बताया है sine inverse of sine theta का मान थीटा कब होता है? जब थीटा का मान माइनस पाई बाई टू के बराबर या उससे बड़ा तथा पाई बाई टू के बराबर या उससे छोटा हो, उसके बीच में कहीं हो। माइनस नाइन्टी या माइनस नाइन्टी से बड़ा और प्लस नाइन्टी डिग्री या नाइन्टी डिग्री से छोटा, उसके बीच में कहीं हो तभी ये लिख सकते हैं। अब चेक किया जाए क्या होगा, क्या ये, क्या इसका वैल्यू साइन इनवर्स आप sine pi by two minus theta को हमने लिख दिया, क्या दिया था, दिया था क्वेश्चन में, इसको मिटा दें, x is less than one and greater than zero. X के प्लेस पे हमने क्या पुट किया है, tan theta, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो का मतलब जीरो ही रहेगा, tan theta, और ये पाई बाई फोर हो जाएगा। अगर tan theta का मान एक से छोटा है और जीरो से बड़ा है तो थीटा का मान कितना हो जाएगा, जीरो से बड़ा और पाई बाई फोर से छोटा। माइनस से मल्टीप्लाई कर दें तो ये इधर आ जाएगा और ये इधर। ये इनइक्वलिटीज आपको मालूम होना चाहिए, माइनस पाई बाई फोर और यहाँ जीरो में माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, ये इधर आ जाएगा, ये इधर ग्रेटर लेस देन हो जाता है, लेस ग्रेटर देन हो जाता है, और ये माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया तो ठीक है ना, इसको हमने इधर कर दिया, इसको इधर कर दिया और माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया। अब टू से पहले कर देना चाहिए था, चलिए टू से अभी भी कर सकते हैं क्योंकि टू थीटा है ना, पहले इसको टू थीटा कर ही देते हैं, जीरो पाई बाई टू, पहले टू से मल्टीप्लाई कर दिया, थीटा इतना है, पाई बाई फोर से छोटा है, जीरो से बड़ा है, तो टू थीटा क्या होगा, दो से गुणा कर दिया आपने। अब माइनस से जैसे गुणा करेंगे तो ये इधर आ जाएगा, इनइक्वलिटीज भूल ना गया होगा आप लोग को। अब क्या करें, पाई बाई टू जोड़ दें दोनों में, सब में, हाँ माइनस से मल्टीप्लाई किया हमने, ठीक है। अब पाई बाई टू जोड़ दे रहे हैं सब में, तो क्या हो जाएगा, इसमें पाई बाई टू जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो, इसमें पाई जोड़ेंगे पाई बाई टू तो pi by two minus two theta, और इसमें जोड़ेंगे तो पाई बाई टू, तो pi by two minus two theta का वैल्यू कितना आ रहा है, जीरो से नाइन्टी के बीच में आ रहा है, ठीक है ना। और यहां देख लीजिए क्या आना चाहिए, माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी के बीच में कभी भी आएगा तो आप साइन इनवर्स आप साइन थीटा को थीटा लिख सकते हैं। तो आ रहा है कि नहीं, उसके बीच में है कि नहीं, माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी। अब कुछ लोग सोचेंगे कि पूरा यही आ जाए बार बार, तो ये जरूरी नहीं है।
इसके बीच में कहीं भी आना चाहिए, माइनस पाई बाई टू से कम और प्लस पाई बाई टू से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उसके बीच में कहीं भी है तो वो आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। साइन इनवर्स आप साइन थीटा को थीटा लिख सकते हैं। तो हमने क्या किया है, sine inverse of sine pi by two minus two theta को क्या लिख दिए हैं, pi by two minus two theta लिख दिए हैं। क्यों? क्योंकि pi by two minus two theta का मान क्या है, जीरो से पाई बाई टू के बीच में है, यानी जो ये बनाया गया इसके बीच में ही, इसके भीतर ही कहीं है, इसके बीच में ही कहीं है, इसलिए इसको लिखा जा सकता है। और उसके बाद तो आप कर सकते हो pi by two minus two theta की जगह पे क्या लिख देंगे, टेन इनवर्स एक्स। उसके बाद अवकलन करना आपको आता है, वो हम नहीं करा रहे। इसका जीरो होगा, टेन इनवर्स एक्स का one upon one plus x square होगा, एक लाइन का ही होगा। हम बस एक्स का वैल्यू पे कंसीडर करके उसको ही डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, क्वेश्चन नंबर तेरह, cos inverse two x upon one plus x square. X का वैल्यू क्या दिया था, क्या है, एक्स की जगह पे हम पुट करेंगे टेन थीटा ही पुट करेंगे, तो क्या हो जाएगा, put x equal to tan theta. इसलिए उस दिन हम नहीं बताया, उस दिन बताया होता तो आपको समझ में नहीं आता, उस वीडियो में बताते तो सारा ध्यान इसी पर रह जाता। Cos inverse two tan theta upon one plus tan square theta, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, कास इनवर्स, ये किसका फार्मूला है, साइन टू थीटा। अब ये कास इनवर्स आ गया, ये साइन आ गया, तो अब उसके लिए तो परेशान होना नहीं है, हमने नहीं बताया ही था। क्या करेंगे आप, कास इनवर्स रहने दीजिए, इसको क्या लिख दीजिए, cos pi by two minus two theta. और cos inverse cos theta equal to क्या होता है, थीटा। लेकिन क्या हमेशा होता है? हमेशा नहीं होता है। कब होता है cos inverse cos theta equal to theta? जब थीटा का मान जीरो या जीरो से अधिक या पाई या पाई से कम हो। ध्यान दे रहे हैं ना? तो चेक किया जाए, क्वेश्चन में यही दिया था ना, x is greater than minus one and less than plus one. X अपन ने क्या पुट किया है, टेन थीटा, तो पुट कर दीजिए। ये हर क्वेश्चन में आप चेक कर सकते हैं, अगर दिया है तो अपनी तसल्ली के लिए, नहीं भी करेंगे तो सही है, आप देख रहे हैं ना कहीं दिक्कत नहीं हो रहा, लेकिन चेक करके दिखा दे रहे हैं। अब थीटा क्या होना चाहिए, pi by four minus pi by four, क्योंकि आपके सिलेबस में ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा कि यहाँ पे ऐसा एक्स का मान दे दिया जाए कि इस कास इनवर्स आप कास थीटा को आप थीटा ना लिख पाओ, टेन इनवर्स टेन थीटा को थीटा ना लिख पाओ, साइन इनवर्स साइन थीटा को थीटा ना लिख पाओ, ऐसा कोई एक्स का मान नहीं देगा।
बोर्ड लेवल में, कंपटीशन लेवल में दिया जा सकता है। तो टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो टू थीटा कितना हो जाएगा, थीटा इतना है तो ऊपर लिख दें, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, इसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस पाई बाई टू, इसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, टू थीटा, इसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे pi by two. Minus two theta है तो माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। लेकिन जब माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये इधर आ जाता है, ये इधर हो जाता है, मालूम है ना। लेकिन पता नहीं चलेगा, जब इसको इधर करेंगे माइनस पाई बाई टू इधर तो लगेगा कि वही है, इसको हम इधर कर दे रहे हैं minus pi by two minus two theta, और इसमें माइनस से मल्टीप्लाई किए, ये प्लस उधर ले गए हैं, माइनस इधर लाए, लेकिन दोनों सेम है इसलिए पता नहीं चल रहा। हमको क्या चाहिए, pi by two minus two theta, pi by two जोड़ दिया जाए तीनों में, इसमें पाई बाई टू जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा जीरो, इसमें पाई बाई टू जोड़ेंगे pi by two minus theta two theta, और इसमें पाई बाई टू जोड़ेंगे तो पाई। तो pi by two minus two theta क्या आया, इसके बीच में ही कहीं है ना, जीरो या जीरो से अधिक पाई या पाई से कम होना चाहिए। तो उस देखिए आ रहा है कि नहीं उस रेंज में, उसके अंदर आ जा रहा है कि नहीं, पूरा पूरा नहीं आया, इसमें जीरो और पाई को छोड़ करके ही आया है, लेकिन आ गया ना उसके अंदर, जीरो से कम या पाई से ज़्यादा नहीं ना हुआ, तो हम लोग लिख सकते हैं। तो अब ये इसके बाद तो फिर क्वेश्चन वही करेंगे, pi by two minus two theta की जगह पे क्या लिख देंगे, टेन इनवर्स एक्स, और फिर इसका अवकलन तो एक लाइन का है, पाई बाई टू का जीरो और टेन इनवर्स एक्स का minus one upon one plus, मतलब टेन माइनस है तो one upon one plus x square होगा, माइनस है तो minus one upon one plus x square हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है sine inverse two x root one minus x square, question number fourteen है शायद, जहां x का value minus one by root two से बड़ा है और plus one by root two से छोटा है, ठीक है ना, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब हम लोग क्या पुट करेंगे, x equal to sine theta, पहले पुट करके देखिए, तो y equal to क्या हो जाएगा, sine inverse two sine theta root one minus sine square theta. Sine inverse ये क्या हो जाएगा, two sine theta into cos theta, Sine inverse sine two theta. अब हम लोग क्या किए थे, sine inverse of sine two theta को क्या लिख दिए थे, two theta. Sine inverse of sine two theta equal to two theta हमेशा नहीं होता है। कब होता है? जब कब होना चाहिए? जब टू थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से के बराबर या उससे बड़ा तथा प्लस पाई बाई टू के बराबर या उसके छोटा, इसके बीच में कहीं आएगा तभी हो पाएगा, या इस, मतलब थीटा का मान यहाँ से यहाँ तक हो तब तो वैलिड होगा टू थीटा का मान। तो चेक किया जाए क्या दिया है क्वेश्चन में, x equal to minus one by root two से ज़्यादा, और हमने एक्स की जगह पे पुट क्या किया है, साइन थीटा। तो थीटा का मान क्या होना चाहिए, pi by four minus pi by four. तो टू थीटा का मान क्या होना चाहिए, minus pi by two to plus pi by two. ध्यान दीजिएगा, एकदम आ गया ना, माइनस पाई बाई टू से बड़ा प्लस पाई बाई टू से छोटा, इसके बीच में ही आया ना कहीं, माइनस नब्बे से कम, माइनस पाई बाई टू से कम या प्लस पाई बाई टू से ज़्यादा नहीं ना हुआ, तो हम लोग लिख सकते हैं, बिल्कुल सही है। और फिर क्या किए थे, थीटा के जगह पे क्या लिख दिए थे, साइन इनवर्स एक्स, और उसके बाद अवकलन तो एक लाइन का होता है, d y by d x equal to two, और साइन इनवर्स एक्स क्या होता है, one upon root one minus x square. लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन किसी स्टूडेंट ने पूछा था कि अगर हम कास थीटा पुट कर देंगे तो क्या होगा। अगर हम कास थीटा पुट कर देते तो यहाँ पे क्या होता है, कास थीटा, और यहाँ क्या हो जाता है, साइन थीटा, सॉरी यहाँ भी कास स्क्वायर थीटा होता, ये कास थीटा हो जाता, और ये one minus cos square theta क्या हो जाता, साइन थीटा, ये तो आता साइन टू थीटा ही, बोलिए। और फिर आप साइन इनवर्स से साइन खत्म कर देते, टू थीटा हो जाता, और फिर थीटा के जगह पे लिख देंगे कास इनवर्स एक्स, तो d y by d x क्या आ जाएगा, minus two upon root one minus x square. अगर इसका अवकलन करेंगे तो क्या होगा, माइनस टू, क्योंकि कास इनवर्स एक्स का क्या होता है, minus one upon root one minus x square. यहां पे गाड़ी फंस गई और कहीं नहीं फंस रही थी, हर जगह आंसर सेम आ रहे थे। लेकिन देखिए अगर कास थीटा पुट कर देंगे आप, जो कि बिल्कुल सही है, तो आंसर क्या आ गया, minus two upon root one minus x square. और साइन थीटा पुट कर रहे थे तो क्या आंसर आ रहा था, plus two upon root one minus x square. ध्यान दीजिएगा, तो फिर क्या दोनों आंसर सही है? नहीं, आंसर वही सही था पहले वाला, ये सही नहीं है।
ये हो सकता है, सही भी हो सकता है, लेकिन x का जो रेंज वैल्यू दिया है इस वैल्यू के लिए आंसर पॉजिटिव वाला ही सही है। ये क्यों नहीं सही है? ये इसमें क्या गलती है भाई? अगर इस तरह कर दिया तो इसमें कोई गलती है क्या? अगर गलती है तो उसको चेक किया जाए, पकड़ा जाए कहाँ गलती है। बिल्कुल गलती है, उसमें गड़बड़ी हो रही है। हमने क्या किया है, साइन इनवर्स आप साइन टू थीटा को क्या लिख दिया है, टू थीटा। हमेशा थोड़े लिखते हैं, तब लिखते हैं जब टू थीटा का वैल्यू इसमें हो। अब जरा चेक किया जाए उसमें आ रहा है कि नहीं। तो हमने हमको क्वेश्चन में क्या दिया था, यही नहीं दिया था। अब एक्स के वैल्यू जगह पे आपने क्या पुट किया है, कास थीटा, तो कास थीटा लिख लीजिए, one by root two minus one by root two. Cos का मान minus one by root two से ज़्यादा और plus one by root two से कम। ये कब होगा? जब थीटा का मान, ध्यान दीजिएगा कास में उल्टा होता है, जब थीटा का मान पाई बाई फोर से ज़्यादा हो और थ्री पाई बाई फोर से कम हो। अगर थीटा का मान 45 अंश से ज़्यादा होता है तो कास थीटा का मान एक बटा कड़ी में दो से कम होता है। और ये देखिए तो छूट ही गया। और अगर थीटा का मान, अगर थीटा का मान 45 से ज़्यादा होता है, पाई बाई फोर से ज़्यादा होता है, तो कास थीटा का मान एक बटा कड़ी दो, एक बटा कड़ी में दो से कम होता है। और थीटा का मान अगर थ्री पाई बाई फोर यानी 135 डिग्री से कम हो तो कास थीटा का मान माइनस एक बटा कड़ी में दो से अधिक होता है। यहाँ कोण उलट जाते हैं कास में, आपको पता होना चाहिए। तो टू थीटा क्या होगा, दो से जरा गुणा कर दीजिए, क्या हो जाएगा ये पाई बाई टू, और यहाँ क्या हो जाएगा थ्री पाई बाई टू। देख लीजिए क्या इसमें आ रहा है, क्या माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में मान आ रहा है टू थीटा, नहीं आ रहा ना, यही गड़बड़ी हो रही है। साइन इनवर्स आप साइन टू थीटा को आप टू थीटा लिख दिए हो, और इस केस में कास थीटा जब माने हैं तो भी आया है साइन टू थीटा ही, और साइन इनवर्स आप साइन टू थीटा को हमने क्या लिख दिया है टू थीटा, लेकिन टू थीटा का मान इसमें नहीं आ रहा है, इसलिए गड़बड़ी यहां पे हो रही है जो पकड़ में नहीं आपको इसे आएगी। तब x का वैल्यू समझ में आएगा कि क्यों हमने x की वैल्यू की चर्चा किया। तो इसको अब क्वेश्चन को कैसे करते, अगर आपने मान ही लिया तो इसको कैसे करते, कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा ये इधर चला आता है, ये इधर चला आता है माइनस से मल्टीप्लाई करने पर। अब पाई जोड़ दीजिए तीनों में, तो इसमें पाई जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस पाई बाई टू। इसमें पाई जोड़ेंगे पाई माइनस टू थीटा, इसमें पाई जोड़ेंगे पाई बाई टू हो जाएगा। पाई माइनस पाई बाई टू क्या होता है, पाई बाई टू। अब देखिए आ गया पाई माइनस टू थीटा क्या हो गया, इस रेंज में आ रहा है ना। तो इसके अगर क्वेश्चन को आपने कास मान लिया होता इसमें एक्स के इस क्वेश्चन में, तो आप यहां तक तो आ जाते हैं। अब इसके बाद क्या करते, y equal to sine inverse sine two theta को क्या लिख देते हैं आप, पाई माइनस टू थीटा। बोलिए इसको लिख सकते हैं ना, साइन एक सौ अस्सी minus two theta equal to sine two theta ही होता है, आप जानते हैं ना, इस चीज को जानते हैं कि नहीं जानते। तो इसको हमने ये लिख दिया। अब देखिए साइन इनवर्स को साइन, अब साइन इनवर्स से साइन खत्म हो जाएगा, क्या आ जाएगा, pi minus two theta. Sine inverse of sine pi minus two theta equal to हमने क्या लिख दिया, पाई माइनस टू थीटा। क्यों? क्योंकि पाई माइनस टू थीटा का मान माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में कहीं आ रहा है। अब यहां लिखा जा सकता है, तो अब क्या हो जाएगा, y equal to minus pi two theta के जगह पे क्या लिख देंगे, कास इनवर्स एक्स। अब अवकलन करिए, पाई का zero minus two cos inverse x का क्या होगा, minus one upon root one minus x square. तो आंसर क्या आएगा, two upon root one minus x square. Positive ही आया ना, तो एक्स का वैल्यू अगर इतना दिया है तो आंसर पॉजिटिव ही आएगा। अगर आपने कास थीटा भी पुट कर लिया है तो भी यही आंसर आएगा। वहां पे अब इसको हम लोग को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि टू थीटा का मान इसके अंतर्गत नहीं आ रहा था, तो उसको हम लोग क्या किए हैं, टू थीटा को क्या लिख दिए, पाई माइनस टू थीटा लिख दिया। पाई माइनस टू थीटा का मान इसके अंदर आ रहा था, लेकिन हमने जानबूझ के उस, उस दिन उसकी चर्चा नहीं किए थे कि आप अनावश्यक परेशान होते। ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के सात क्वेश्चन है, सातों एक जैसे हैं, सातों को बहुत जल्दी आप लगा सकते हैं अगर इसके लॉजिक को समझ जाएं तो। सातों इसी सूत्र पर आधारित है। आपको tan inverse, x plus tan inverse y का फार्मूला मालूम होगा जो लोग पढ़े होंगे। Tan inverse x plus tan inverse y is equal to होता है tan inverse x plus y upon one minus x y. और अगर ये माइनस हो जाए तो ये माइनस हो जाता है और ये प्लस हो जाता है। ये फार्मूला आपको याद होगा, पता होगा, नहीं पता है जिन बच्चों को वो जान जाए।
इसी सूत्र पर आधारित ये सातों क्वेश्चन है। यानी अगर हमको लेफ्ट हैंड साइड मालूम हो तो राइट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड मालूम हो तो लेफ्ट हैंड साइड लिख सकते हैं। तो ये सातों क्वेश्चन में राइट हैंड साइड के फॉर्म में आएगा और हमको लेफ्ट हैंड साइड के फॉर्म में लिखना होगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा जरा, क्वेश्चन नंबर वन क्या है, हम लोग को इसका डेरिवेटिव निकालना है, d by d x of tan inverse a plus x upon one minus a x. अगर आपको ये फार्मूला नहीं याद है तो फिर ये बहुत ही लेंदी हो जाएगा। फिर टेन इनवर्स एक्स का one upon one plus x square करोगे, फिर इसका फिर से करना पड़ेगा, तो लेंदी होगा ना। लेकिन अगर फार्मूला मालूम हो तो फिर इसको आप क्या लिख दोगे, देखिए d by d x of tan inverse a plus tan inverse x, यही फार्मूला है। Tan inverse a plus x upon one minus a x को क्या लिख दोगे आप, tan inverse a plus tan inverse x. और फिर दोनों का डेरिवेटिव निकालना है तो tan inverse a pure constant है, इसका जीरो हो जाएगा, और टेन इनवर्स एक्स का one upon one plus x square, this is the answer. एक लाइन के क्वेश्चन हो गया, एक लाइन में ही हो गया। क्वेश्चन नंबर टू भी यही देख लीजिए, वो भी बहुत छोटा है। क्या है, d by d x of tan inverse three minus five x upon one plus three into five x. कहेंगे ये थ्री इंटू फाइव एक्स तो नहीं हुआ, तो फिफ्टीन एक्स है, तो फिफ्टीन एक्स और थ्री इंटू फाइव एक्स तो एक ही चीज़ है ना, पाँच तीन पंद्रह, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब इसको क्या लिख देंगे आप, d by d x of tan inverse क्या लिख देंगे बताइए, पॉज करिए और खुद से आप कर ले सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप खुद से देखिए क्या होगा। टेन कर लिया, नहीं किए तो देख लीजिए क्या हो जाएगा, tan inverse three minus tan inverse five x, tan inverse three minus tan inverse five x, यही ना। अब टेन इनवर्स थ्री तो प्योर कांस्टेंट है, जीरो हो जाएगा, और one tan inverse five x का क्या हो जाएगा, one plus twenty five x square. लेकिन फाइव एक्स है, एक्स तो है नहीं, तो फाइव एक्स है फिर से करना पड़ेगा, वो हम डायरेक्ट लिख दे रहे हैं फाइव। तो ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, फार्मूला तो आप समझ गए होंगे कि लिख दें, मिट गया तो टेन इनवर्स एक्स है यहाँ पे, ठीक है ना, प्लस रहेगा तो। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, Tan inverse, question number three, tan inverse five x sixteen x square, इसका डेरिवेटिव निकालना है। तो क्या हो जाएगा ये टेन इनवर्स, इसको क्या लिख सकते हैं, three x plus two x, five x को लिख दें three x plus two x, बस हो जाएगा three x plus two x upon one minus ये एक्स स्क्वायर है सिक्स एक्स स्क्वायर, तो इसको क्या लिख देंगे three x into two x हो गया। तो क्या लिख देंगे इसको, यहीं पे आगे लिख दे रहे हैं tan inverse three x plus tan inverse two x. अब दोनों का अलग अलग करना है, हो जाएगा। टेन इनवर्स थ्री एक्स का क्या होगा, हम डायरेक्ट लिख दे रहे हैं one upon one plus nine x square, three x का होल स्क्वायर यही होता है ना। और फिर थ्री एक्स का करेंगे तो थ्री, इसका क्या हो जाएगा one upon one plus four x square, फिर टू एक्स का करेंगे तो टू, तो यही इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, वो क्या है, d by d x of tan inverse two x upon one plus fifteen x. इसको क्या लिख देंगे, थोड़ा सा आप कोशिश करिए ताकि ये फार्मूले के टर्म में फॉर्म में आ जाए। तो इसको five x minus three x लिख देंगे तो हो जाएगा ना, d by d x of tan inverse five x minus three x, ये तो टू एक्स ही हुआ, और वन प्लस ये एक्स स्क्वायर होना चाहिए, क्वेश्चन में स्क्वायर छूटा हुआ है, five x into three x, ठीक है। बोलिए अब इसको क्या लिख दें, tan inverse five x minus tan inverse three x. अब इसके बाद हम नहीं कर रहे, छोड़ दे रहे हैं, आप कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, गेस करिए तब तक, मिटा करके खुद रोक करके पॉज करके खुद करने की कोशिश करिए। क्वेश्चन दिख रहा है ना, क्या है, tan inverse four root x, इसको हम लिख दे रहे हैं two root x plus two root x upon one minus two root x into two root x. अब देखिए फार्मूला एकदम दिखने लगा, क्या हो जाएगा, is equal to क्या हो जाएगा? D by d x of tan inverse two root x plus tan inverse two root x, या d by d x of, दोनों सेम है ना, जुड़ जाएँगे, two tan inverse two root x. और डायरेक्ट फार्मूला भी था इसका, टू टेन इनवर्स एक्स यही फार्मूला होता है, लेकिन जैसे आपको आसान लगे कर सकते हो। कांस्टेंट रूल से टू को कर दीजिए बाहर, क्या हो गया? D by d x of
Tan inverse two root x. अब इसका अवकलन करना है तो क्या हो जाएगा? Two tan inverse two root x का क्या होगा? One upon one plus two root x का whole square into differential coefficient of two root x. तो two upon one plus four x, इसका स्क्वायर क्या होगा? फोर एक्स, और ये क्या हो जाएगा? टू रूट एक्स का क्या होता है? रूट एक्स का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट क्या होता है? One upon two root x, two से टू कैंसिल, क्या आ गया? Two upon root x one plus four x. ठीक है, कोई दिक्कत? ठीक है ना, बोलिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। ठीक है, ध्यान से देख रहे हैं आप लोग। Question number five, question number five तो एकदम बना बनाया है। क्या है? D by d x of tan inverse root x minus x upon one plus root x into x. X to power three by two को आप क्या लिख सकते हो? लिख सकते हो ना रूट एक्स इंटू एक्स। तो ये क्या हो जाएगा? Tan inverse root x minus tan inverse x. अब बताइए दोनों का कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? हो जाएगा, छोड़ दें, इतना आपको करना पड़ेगा, बार बार हर क्वेश्चन ही हम नहीं करेंगे। अब देखिए आखिरी क्वेश्चन है सातवां, वो क्या है? D by d x of tan inverse a x minus b upon b x plus a. अंश और हर में ए से भाग दे देते तो क्या हो जाएगा? ए से भाग देंगे तो x minus b by a plus b by a x plus one. बोलिए कोई दिक्कत? इक्वल टू टेन इनवर्स, इसको बस ढंग से लिख दे रहे हैं, क्या हो जाएगा? X minus b by a one plus x into b by a. बोलिए डी बाई डी एक्स छूट गया है तो लिख दीजिए अब क्या हो जाएगा ये? D by d x of tan inverse x minus tan inverse b by a, ठीक है। अब तो हो गया। Tan इनवर्स x का क्या होता है? One upon one plus x square, और tan inverse b by a का क्या होता है? टोटली कांस्टेंट है जीरो, यानी इसका आंसर क्या होगा? One upon one plus x square. तो ये सातों क्वेश्चन मुश्किल से आठ दस मिनट के अंदर लग जाएंगे, सातों एक जैसे, ऐसे देखने से लगेगा कितना बड़ा है, बहुत लेंदी है, बट कुछ नहीं है, ठीक है।
तो ये हो गया। लास्ट वीडियो में अवकलन के हमने इनवर्स फंक्शन के बारे में कुछ बताया है, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। कुछ गड़बड़ी जो बच्चे करते हैं उसमें से एक दो चीज़ें हम बता दें। जैसे इस टाइप के क्वेश्चन हो तो लाग लेते समय बच्चे, कुछ बच्चे ऐसे भी लिख देते हैं log y equal to log y one plus log y two, ये बिल्कुल गलत है, लाग प्रॉपर्टी ये नहीं है, ठीक है ना। जैसे कब ये क्वेश्चन करते हैं इस तरह की गलती, जैसे x to the power x हो, x to the power sine x हो, तो उसमें गलती क्या कर देते हैं कुछ बच्चे ऐसे लिख देते हैं log y equal to log x to the power x, ये बिल्कुल गलत है। फिर ऐसे क्वेश्चन को हम करेंगे कैसे, हमने बताया था कि इसको आप कैसे करोगे, ये तो होगा नहीं, इसको आप ऐसे कर सकते हो, y equal to पहले लिख दीजिए e to the power log x to the power x plus e to the power log x to the power sine x, फिर ये पावर जो होगा मल्टीप्लाई हो जाएगा और उसके बाद अवकलन कर सकते हैं एक ही बार में। और अगर आप लाग लेके ही करना चाहते हो तो फिर कैसे करोगे, मान लीजिए आप ई टू the power वाला आपको पसंद नहीं है, आप लाग लेके ही करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं करेंगे, ये तरीका नहीं अपनाएंगे। फिर उसको ऐसे करिएगा, मान लेंगे इसको वाई वन मान लीजिएगा, इसको y two, then d y by d x equal to क्या हो जाएगा, d y one by d x plus d y two by d x, जहां वाई वन इक्वल टू क्या हो गया x to the power x तथा वाई टू इक्वल टू क्या हो गया x to the power sine x. अब इसको लाग लेकर के अलग से करेंगे, इसको लाग लेकर के अलग से करेंगे। यही बार बार हम उस दिन बताने की कोशिश कर रहे थे उस वीडियो में कि अगर क्वेश्चन इस टाइप का है, दो तीन फलनों के योग के रूप में हो, तो ई टू the power करके करने से आसान पड़ जाता है, अलग अलग क्वेश्चन नहीं लेना पड़ता है, ठीक है ना, एक ही बार में हो जाएगा। इसमें और भी एक आध हो, इसी में और हो x to the power log x हो, या x to the power ten x हो, कुछ भी हो तो उसको भी आप लिख सकते हो ना इस तरह से, e to the power log x to the power ten x, जबकि इसमें तीन क्वेश्चन तब हो जाएगा। इस तरीके से करेंगे तो y three plus d by three by d x, जो बाद में हमने ऐड किया उसको ब्लू कलर से लिख रहे हैं, d y three by d x. फिर एक और इक्वेशन बनेगा वाई थ्री इक्वल टू, ठीक है, इक्वेशन नंबर फोर। और फिर इसका अलग से करेंगे लाग लेकर के, इसका अलग से करेंगे, इसका लाग लेकर अलग करेंगे, तो तीन क्वेश्चन हो जाएगा। और इस तरह से एक बार में ही हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगर आप लाग लेके करना चाहते हैं तो फिर इस तरीके से करेंगे, और ई टू द पावर करके करना चाहते हैं तो इस तरीके से करेंगे, ठीक है ना। तो इसका ध्यान रखिएगा। Direct log y equal to log y one plus log y two plus log y three लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। कुछ बच्चों के मन में ये था कि दोबारा जब अवकलन कर रहे हैं, y का पहली बार अवकलन करते हैं तो d y d y by d x लिखते हैं, दोबारा कर रहे हैं तो नीचे डी एक्स स्क्वायर कर रहे हैं, ऊपर डी वाई स्क्वायर क्यों नहीं कर रहे हैं। दोबारा अवकलन करते हैं तो इसको क्या लिखते हैं, d two y by d x square. इसको पढ़ते हैं d two y upon d x square of y, d two y upon d x square. ये सेकेंड डेरिवेटिव है, ठीक है ना। इसको वाई डबल डैश भी लिखते हैं या वाई टू भी लिखते हैं। इसको कुछ बच्चों के मन में था कि ऐसा आपने क्यों नहीं लिख दिया, पहली बार डी वाई बाई डी, दूसरी बार ऐसे क्यों नहीं लिख दिया, केवल एक्स का ही स्क्वायर क्यों कर रहे हैं, वाई का क्यों नहीं कर रहे हैं। तो ये तो आप जानते हो कि एक्स का डेरिवेटिव जो होता है, अवकलन जो होता है एक्स के सापेक्ष, वो क्या उसको होता है लिखते हैं हम लोग, डी बाई डी एक्स केवल होता है। एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है with respect to x, d by d x होता है। तो जब दोबारा करेंगे, जब सेकेंड डेरिवेटिव लिखते हैं तो उस समय क्या लिख देंगे, d two y by d x square. Function वही है, वाई का ही, फलन वाई का। दोबारा करेंगे d three y by d x cube. अब जिसका कर रहा हूँ आप वाई का कर रहे हैं तो वाई, वाई का ही लिख दीजिए। ये फर्स्ट डेरिवेटिव है, ये सेकेंड डेरिवेटिव है वाई का, ये थर्ड डेरिवेटिव है। और एक बार करना चाहते हैं, फोर्थ डेरिवेटिव निकालना चाहते हैं, फोर्थ आर्डर डेरिवेटिव, डेरिवेटिव तो क्या होगा, तो उससे परेशान होने वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो इसको इसलिए लिखते हैं क्योंकि x का derivative with respect to x क्या होता है, डी बाई डी एक्स, तो इसलिए बार बार डी बाई डी एक्स का ही पावर बढ़ाते जाते हैं, ठीक है। कुछ कंफ्यूजन था जो बच्चे पूछे थे कमेंट बॉक्स में जा करके, तो उसको हमने बताने की कोशिश किया। अब अवकलन के आप वीडियो को ध्यान से देखते हुए प्रैक्टिस करते रहें, अब इसके बाद एक कंपटीशन लेवल का कभी बताएंगे, अवकलन का एक वीडियो ऐसा बनाएंगे जिसमें कंपटीशन लेवल के ही क्वेश्चन हो, लेकिन आप पूरा वीडियो जितने अवकलन के बताए गए हैं डिफ्रेंशिएशन के, लेक्चर वन से लेकर के लेक्चर नंबर ट्वेल्व थर्टीन जितने हुए सबको आप ध्यान से देखिए, और जब पूरा देख लेंगे तब किसी एक वीडियो में ऐसा बनाएंगे जो कंपटीशन लेवल का भी होगा, जो आपको तभी समझ में आएगा जब पूरा आप वीडियो ध्यान से देखे रहेंगे। ठीक है, thank you.